हेलो स्टूडेंट्स, मैं Sandeep sir, class seventh mathematics. आशा करता हूँ कि आप सभी घर पे ठीक होंगे। अपना ध्यान रखिए। आइए मैथमेटिक्स की क्लास स्टार्ट करते हैं। जैसा कि मैंने कल आपको चैप्टर वन इंटीजर्स में कुछ पॉइंट बताए थे आपको। कल का जो वर्क था आपका ये है इंटीजर्स में कुछ मैंने आपको नेचुरल नंबर एक्सप्लेन किया था, फिर होल नंबर और फिर निगेटिव नंबर्स एंड इन सब का कॉम्बिनेशन बताया था कि इंटीजर्स कैसे बनते हैं। ठीक उसके बाद मैंने आपको साइन प्रॉपर्टीज़ बताई जो केवल मल्टीप्लाई में यूज़ होती है। उसके बाद आज मैं आपको प्लस माइनस वाले भी बताऊंगा, कुछ एग्जाम्पल भी आपको एक्सप्लेन किए थे। I hope आपने इन्हें लिख लिया होगा और समझ लिया होगा। आइए आगे बढ़ते हैं। क्लास सेवन्थ, आज मैं आपको इंटीजर्स की डेफिनेशंस जो आपको लिखनी भी है अपनी नोटबुक में और समझनी भी है। आइए स्टार्ट करते हैं इंटीजर्स। जैसा कि आप देख रहे हैं कि all rational numbers, all rational numbers zero and all negative counting numbers are called integers. फिर से पढ़ते हैं, all natural numbers zero and all negative जो काउंटिंग नंबर्स हैं आर कॉल्ड इंटीजर्स। उनको जब आप एक ग्रुप में रखते हैं तो हम क्या कहेंगे उन्हें, इंटीजर्स। तो हम लिखेंगे we can represent the system of integers as follow. मैं उनका एक चार्ट या फ्लो चार्ट इस तरह से बना सकता हूं कि मैंने क्या किया, वन टू थ्री ये तीन बॉक्स बनाए हैं। जो सबसे स्मॉल बॉक्स है उसमें आपका नेचुरल नंबर जैसे कि आप जानते हैं वन टू थ्री फोर फाइव। उसके बाद आपका उसके ऊपर जो बॉक्स है उसमें केवल होल नंबर देखने को मिलेगा आपको जीरो। ओके, उसके बाद जो लास्ट वाला बॉक्स है उसे मैंने इंटीजर्स का नाम दिया है, क्योंकि अगर इन दोनों को ऐड करता हूं तो मुझे जीरो भी मिलती है, निगेटिव नंबर भी मिलते हैं और पॉजिटिव भी हैं। ओके, तो इन सब का ग्रुप मैं क्या कहूँगा, इंटीजर्स। तो नीचे एक नोट है आपका, उसे ध्यान दें। Zero is the only integers which is neutral, that is neither positive nor negative. यानी जो जीरो है उसे आप इंटीजर, केवल इंटीजर में काउंट नहीं करेंगे। क्यों? क्योंकि ना तो वो पॉजिटिव होती है जीरो और ना ही निगेटिव होती है। ओके बच्चों, उसके बाद आपका नेक्स्ट जो हेडिंग है वो है आपका absolute value of the following. Okay, क्या है आपका absolute value of an integers दिया हुआ है। इंटीजर में पढ़ें आप इसे कि इंटीजर में एब्सोल्यूट वैल्यू क्या होती है, ये बिल्कुल आपके लिए नया है, ठीक है। The absolute value of an integer is its numerical value regardless of its sign. Its denoted symbol is box. यानी जो एब्सोल्यूट वैल्यू है उसे आप इस तरह के दो स्लैश खींच दीजिए, दो डंडे लगाएँ, यानी एक ओपन खुला बॉक्स बनेगा ऊपर नीचे से। तो ये साइन जो है, ये जो साइन है, इस साइन को मैं क्या कहूँगा, एब्सोल्यूट्स वैल्यू कहूँगा। ओके, यानी आपका जो ये है, ये इस तरह का जो बॉक्स है उसे मैं एब्सोल्यूट्स वैल्यू कहूँगा। इस एब्सोल्यूट्स वैल्यू पर मेरे पास एग्जाम्पल्स हैं, ठीक है। ये देखिए, find the absolutes value of minus five. आपको माइनस फाइव की एब्सोल्यूट्स वैल्यू फाइंड करनी है तो आप इसे कैसे सॉल्व करेंगे, माइनस फाइव एब्सोल्यूट्स वैल्यू में रख दीजिए अंदर, और जब आप इसे बाहर निकालते हैं, सॉल्व करते हैं, तो इसकी प्रॉपर्टी कहती है, ये कहता है कि माइनस का साइन प्लस हो जाएगा। ओके, अगर कोई ऑलरेडी प्लस है तो वो बाहर जब निकालेंगे तो वो भी प्लस रहेगा। ये सिंगल वैल्यू के लिए है। सपोज मेरे पास कोई दूसरा एग्जाम्पल है कि भाई कि सर माइनस के थ्री की आप निकालिए एब्सोल्यूट्स वैल्यू, माइनस थ्री के एब्सोल्यूट्स वैल्यू फाइंड करें, तो मैं इस माइनस थ्री को इस बॉक्स के अंदर रखूंगा। उसके बाद जब मैं इसे सॉल्व करूंगा तो मेरे पास आंसर क्या आएगा, प्लस का थ्री। सपोज अगर ये क्वेश्चन प्लस थ्री होगा तो प्लस थ्री को मैं एब्सोल्यूट्स वैल्यू में रखूंगा और बाहर जब निकलेगा तो ये तो प्लस ही होगा। यानी चाहे माइनस हो या प्लस हो, बाहर निकालेंगे तो प्लस ही शो करेगा वो डिजिट। अगर कोई वेरिएबल है, सपोज माइनस एक्स है, तो इसका एब्सोल्यूट्स वैल्यू निकालना है तो आप ऐसे निकालेंगे, ओके, प्लस एक्स, कुछ भी होगा उसका एब्सोल्यूट्स वैल्यू आप प्लस साइन में ही काउंट करेंगे। ओके बच्चों, नेक्स्ट देखें, उसके बाद आपका आता है एडिटिव इनवर्स। नेक्स्ट हेडिंग क्या है, additive inverse. Two integers whose sum is zero are called additive inverse of each other. ये कहता है कि अगर दो इंटीजर लूं, उनका सम अगर मेरे पास कितना आ जाए is zero, are called additive inverse of each other. Okay, जैसे कि सपोज मैं एक एग्जाम्पल लेता हूं बच्चों कि मेरे पास माइनस के फाइव है, ये क्वेश्चन है, और इस माइनस फाइव का आपको एडिटिव इनवर्स फाइंड करना है। तो एडिटिव इनवर्स, मैं additive inverse of minus five का जब फाइंड करूंगा तो मैं ऐसा कहता हूं ये जस्ट साइन चेंज हो जाता है। अगर माइनस का है तो एडिटिव इनवर्स का आंसर कितना आएगा, प्लस। चेक कर लीजिए इन दोनों को जब आप सम करेंगे, यानी जो क्वेश्चन है और जो आपका आंसर आया है, उन दोनों का जब सम करते हैं तो हमेशा शून्य ही आएगा। देख लीजिए आप, माइनस फाइव और प्लस फाइव जब ऐड कीजिएगा तो माइनस और प्लस, तो हम क्या कहते हैं कि हाँ ये एडिटिव इनवर्स है, यानी एडिटिव इनवर्स में जो रिजल्ट है वो आपका साइन चेंज हो जाता है। ठीक है, तो आपको केवल इतना सा ध्यान देना है कि अगर कोई क्वेश्चन प्लस का है तो आप उसका आंसर एडिटिव इनवर्स के लिए माइनस में लिख दीजिए, और यदि कोई माइनस में है तो आप उसका प्लस में लिख दीजिए। ओके, यहाँ पे कुछ एग्जाम्पल्स दिए हुए हैं एड, ये एडिशन ऑफ इंटीजर्स के। अभी अभी मैंने आपको प्रॉपर्टी मल्टीप्लाई में बताई थी साइन प्रॉपर्टी कि माइनस मल्टीप्लाई माइनस प्लस हो जाता है, प्लस मल्टीप्लाई माइनस माइनस हो जाता है। तो ऐसे ही एडिशन और सब्ट्रैक्शन में है। आइए मैं सिखाता हूं आपको एग्जाम्पल। माइनस सेवन में प्लस प्लस एट करते हैं, ठीक है, यानी दोनों इंटीजर्स को आप ऐड कर रहे हैं तो बोलेंगे ऐसे ही, समझे, क्योंकि आप इस प्लस की इस ब्रैकेट में मल्टीप्लाई कर रहे हैं, तो minus seven plus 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 का मतलब प्लस मल्टीप्लाई प्लस प्लस होता है। ओके, तो ये प्लस एट आ गया, eight minus seven plus one answer आ गया। सेकंड देखें एक एग्जाम्पल और, प्लस सेवन में जब माइनस के टेन आप ऐड करते हैं तो ब्रैकेट ओपन करेंगे तो इस प्लस की इस ब्रैकेट में मल्टीप्लाई हो जाएगी, और प्लस की मल्टीप्लाई माइनस में तो रिजल्ट कितना, माइनस। तो प्लस माइनस माइनस और टेन माइनस सेवन माइनस के बचेंगे थ्री, क्योंकि जो डिजिट बड़ी होती है उसके जो साइन है वही आपको लगाते हैं। ओके, ऐसे ही अब हम सब्ट्रैक्शन का इंटीजर पढ़ेंगे, यानी इंटीजर में सब्ट्रैक्शन किस तरह से यूज करेंगे। सपोज अब की बार इन दो ब्रैकेटों के बीच माइनस आ गया, पहले क्या था प्लस, अब ये माइनस है, तो आपको जो मल्टीप्लाई की साइन प्रॉपर्टी याद करवाई थी मैंने उसे ही यूज करना है, इसका ब्रैकेट ओपन करना है। तो मैं इस माइनस की इसमें मल्टीप्लाई कर दूंगा तो माइनस प्लस माइनस, तो minus seven minus eight total कितने हो गया फिफ्टीन। हमेशा याद रखें जब कभी माइनस और माइनस में आप ऐड करते हैं तो बोला जाता है ऐड करें, और आप ऐड भी करते हैं लेकिन साइन माइनस का ही रखते हैं, यानी दोनों जुड़ जाएंगे और साइन माइनस का ही होगा। ओके, यहाँ पर देखें आप एक दूसरा एग्जाम्पल, Plus twelve minus minus eight, यानी आपको ये दो इंटीजर है वो इन्हें माइनस करना है, तो माइनस माइनस प्लस हो गया, ब्रैकेट ओपन हो गया, और plus twelve plus eight plus के हो गया ट्वेंटी टू। जिसके आगे कुछ नहीं साइन होता है वहाँ प्लस समझा जाता है। आप लिख भी सकते हैं और नहीं। ओके, इन्हें आपको अपनी फेयर नोटबुक पे भी लिखना है। ओके, और मैं पीडीएफ भी भेजूँगा इसकी, तब भी आपको और वीडियो में से भी आप ध्यान से देखेंगे और समझेंगे और अपनी फेयर नोटबुक बनाते हुए चलेंगे साथ साथ। नेक्स्ट, मैंने यहाँ पे हेडिंग लिखा है some extra examples on basis of plus minus integer, यानी कुछ और एग्जाम्पल हैं जो आपको इसी तरह से एक्सप्लेन कर रहा हूं मैं। देखें आप, example first, minus nine plus four minus six plus three, add करना है इन सबको, कोई नहीं, minus nine plus four same to same, इसका ब्रैकेट ओपन करा तो बाहर प्लस है तो प्लस माइनस माइनस, बिल्कुल वही बोल रहा हूं मैं, मल्टीप्लाई वाले साइन ध्यान दें आप, और प्लस थ्री, पहले मैंने क्या किया प्लस थ्री में प्लस फोर लिखा, यानी लाइक टर्म कलेक्ट कर ली, और माइनस सिक्स माइनस नाइन, तो प्लस का सेवन हो गया और माइनस के फिफ्टीन हो गए, और इन दोनों को जब सब्ट्रैक्ट करा, एक प्लस और एक माइनस जब भी होगा तो सब्ट्रैक्शन होगा, तो ये आ गया माइनस का एट। एक एग्जाम्पल और देखिए आप, minus seven minus eight minus और ब्रैकेट में माइनस ट्वेंटी फाइव, तो ध्यान दें आप, minus seven minus eight minus और माइनस ट्वेंटी फाइव, तो आप यहाँ ब्रैकेट है तो सबसे पहले इस ब्रैकेट को ओपन कर लीजिए, माइनस सेवन माइनस एट और माइनस माइनस प्लस, तो आपके पास में ये दोनों माइनस हैं, ऐड हो गए लेकिन साइन माइनस का, और ट्वेंटी फाइव इसमें से इसे माइनस करा तो प्लस के टेन बचते हैं। Okay, next, properties of additions and subtractions. अब हम इनकी एडिशन और सब्ट्रैक्शन की कुछ प्रॉपर्टीज हैं उन्हें हम देखेंगे। जैसे कि फर्स्ट आती है आपकी क्लोजर प्रॉपर्टी। अब तक हमने छोटी क्लासों में केवल ये सीखा है भाई टू प्लस थ्री फाइव हो गया, लेकिन अब तक हमें ये रीज़न नहीं पता चलता था भाई प्लस कर रहे हैं तो फाइव आया, वो क्या रिजल्ट है, क्या है। ठीक है, जैसे जैसे हम बढ़ते जाते हैं क्लासों में तो हमें इन्हें नंबर्स में पता चलता है भाई natural number, whole number, integers, ऐसे ही ये सारी चीज़ें हैं। ओके, तो देखें closure property, In general if a and b are two integers, ले लिया हमने ए और बी कोई दो इंटीजर हैं, then a plus b minus, जब आप ए को प्लस में करते हैं और ए को माइनस बी करते हैं तो इज आल्सो एन इंटीजर, तब आपको हमेशा क्या मिलेगा, एक इंटीजर। यानी आप किसी भी नंबर को जोड़ लीजिए तो वहाँ हमेशा आपका जो रिजल्ट आएगा वो क्या आएगा, इंटीजर आएगा। ओके, देखें टू प्लस ब्रैकेट में माइनस सेवन, ये दो इंटीजर लिए ऐड कर दिया, माइनस प्लस माइनस, तो थ्री माइनस सेवन माइनस के फोर, माइनस फोर क्या है, नेचुरल नंबर है, होल नंबर है, इंटीजर है क्या, तो ये क्या है आपका इंटीजर है, which is an integer. Okay, next minus seven minus three, bracket open किया तो माइनस के हो गया टेन, तो कितना हुआ, ये भी इंटीजर है। एक और एग्जांपल है एट माइनस फाइव प्लस का थ्री, ये भी क्या है, इंटीजर है। ओके बच्चों, नेक्स्ट है आपकी कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी। कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी क्या कहती है कि generally if a and b are two integers then a plus b equal to b plus a, यानी ये कहता है कि टू प्लस थ्री भी फाइव होगा और यदि थ्री प्लस टू कर दूं तो भी फाइव होगा। आपने कभी सोचा है छोटी क्लासेस में कि जब आपको टीचर ये कहता है भाई टू प्लस थ्री, आपने आंसर दिया सर फाइव, और थ्री प्लस टू तब आंसर दिया सर फाइव, लेकिन ऐसा क्यों भाई, आप सीक्वेंस क्यों चेंज कर रहे हैं? तो आप कहते हैं सर एक ही है टू प्लस थ्री, लेकिन ये किसी रूल्स के अकॉर्डिंग होता है। अब आप उस स्टेज में आ गए हैं कि आपको बताया जाए कि नहीं ये सेम रिजल्ट तो देंगे बच्चों, पर ये एक रूल्स है उसके अकॉर्डिंग होता है। ठीक है, छोटी क्लासेस में फोर्थ फिफ्थ सिक्स में आपको ये बताया नहीं जाता, लेकिन अब सेवन्थ से आपको स्टार्ट हो जाता है इनके बारे में बताना कि कोई भी काम मैथमेटिक्स में बिना किसी रीजन के नहीं हो सकता है। आइए, हमारे पास कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी है। In general if a and b are two integers then a plus b is equal to b plus a, but this property does not hold for subtraction. ये कहता है कि ये प्रॉपर्टी केवल एडिशन में होगी, सब्ट्रैक्शन में नहीं। आइए चेक करें एग्जाम्पल। मैंने सबसे पहले थ्री प्लस फाइव लिया, तो थ्री प्लस फाइव या फाइव प्लस थ्री दोनों का सेम रिजल्ट आएगा, कितना, एट। ओके बच्चों, नेक्स्ट अगर आप माइनस थ्री और माइनस फाइव को ऐड करते हैं तो तब भी रिजल्ट कितना आएगा, minus plus minus five three minus eight. दूसरी सेकंड में अब की बार माइनस फाइव पहले लिखा, माइनस थ्री बाद में, और जब दोनों को ऐड करा तो प्लस माइनस माइनस तब भी माइनस एट। ओके, यानी इंटीजर माइनस के यूज कर सकते हो, लेकिन ऑपरेशन यहाँ पर फॉलो करना है प्लस का ही। ओके, तो दोनों सेम रिजल्ट दिए, आप चाहे माइनस थ्री पहले लिख लें आप, चाहे माइनस थ्री बाद में लिख लें। उसके बाद अब मैं ये लेता हूँ कि अगर आपने थ्री माइनस फाइव लिया और फाइव माइनस थ्री लिया, क्या सेम रिजल्ट आता है? तो आपने कहा नो, क्योंकि थ्री माइनस फाइव माइनस के टू बचेगा और फाइव माइनस थ्री प्लस के टू बचेगा, तो ये नॉट इक्वल टू है। इसलिए कहा गया है स्टार्टिंग में ही कि ये प्रॉपर्टी सब्ट्रैक्शन में नहीं यूज होती है, केवल एडिशन में फॉलो करती है। ओके बच्चों, नेक्स्ट है आपका associative properties. In general if A B C are three integers then A plus B bracket plus C is equal to होगा A plus B plus C. यानी आपके पास तीन इंटीजर्स हैं, उन तीनों को आप एडिशन में ही यूज कर सकते हैं, सब्ट्रैक्शन में does not hold in integers. आप क्या करते हैं, यहाँ पे मैंने एक capital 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 A B C लिए, इनकी वैल्यू ए बी सी रखी। तो जब मैं इसे करता हूँ तो A minus B minus C not equal to लिख दिया है A minus bracket B minus C, यानी ये जो प्लस वाली है और ये माइनस वाली प्रॉपर्टी है, माइनस वाली नॉट इक्वल टू रिजल्ट देगी, यानी ये प्रॉपर्टी इसमें होल्ड नहीं करती है, और जबकि प्लस वाली इसको फॉलो करती है। एग्जाम्पल देखें आप, एग्जाम्पल में मैंने क्या किया, two plus three plus five is equal to two plus three plus five, यानी ये मेरा ए है, ये बी है और ये सी है। यहाँ भी मेरा ए बी सी, ए की वैल्यू सेम है, कोई चेंज नहीं करी मैंने। तो देख लीजिए ये ए है, ये बी है, सपोज ये सी है, तो यहाँ ए टू है तो यहाँ पे भी ए टू ही है, थ्री बी है और ये सी है। जब आप इन दोनों को सॉल्व करते हैं तो two plus three five plus five ten, और जब आप इसे सॉल्व करते हैं तो two five three eight eight और टू टेन, दोनों का सेम रिजल्ट आता है एडिशन में। क्या माइनस में आ सकता है? आप चेक कर लीजिए। Let consider two three and five, तो two minus three minus five, two minus three minus five, okay, यानी A minus B minus C, A minus bracket B minus C, two minus three minus का वन बचा, यहाँ माइनस फाइव, तो दोनों ऐड हुए माइनस सिक्स, और यहाँ three minus five minus two minus minus plus two और टू फोर, तो दोनों रिजल्ट क्या हुए, अनइक्वल आए हैं, तो नॉट इक्वल हैं, तो इसलिए सब्ट्रैक्शन एसोसिएटिव प्रॉपर्टी में फॉलो नहीं करता है, एडिशन आपका फॉलो करता है। ठीक है, इसी तरह से हम मल्टीप्लाई और डिवीजन का भी देखेंगे बाद में। तो फिलहाल आज आप यहाँ तक अपनी वीडियो अच्छे से देखें, सुनें और राइटिंग क्लियर रखें और अपनी फेयर कॉपी में कंप्लीट काम करते हुए चलें। ओके बच्चों, थैंक यू।